Subscribe the biology channel and press the bell icon.
आगे जो नेक्स्ट हमारा जो टॉपिक है वो है Mitochobria. Mitochobria को Chondriosome भी कहते हैं। Mitochobria animal cell, plant cell दोनों में मौजूद होता है। Mitochobria को सेंटर ऑफ सेलुलर रेस्पिरेशन कहते हैं। इसमें जो सेलुलर रेस्पिरेशन है एरोबिक रेस्पिरेशन। एरोबिक रेस्पिरेशन हम उसको कहेंगे जो ऑक्सीजन की मौजूदगी में रेस्पिरेशन का प्रोसीजर होगा, उसको एरोबिक रेस्पिरेशन कहेंगे। तो इसका हम फंक्शन देखेंगे तो सेंटर ऑफ एरोबिक रेस्पिरेशन है। Mitochobria में डबल मेम्ब्रेन होती है, इसमें एक आउटर मेम्ब्रेन है, दूसरी इनर मेम्ब्रेन है। अगर मेम्ब्रेन को देखने से पहले इसकी अगर शेप देखेंगे तो बेस्ड ऑन फिजियोलॉजिकल कंडीशन के किस फिजियोलॉजिकल कंडीशन में सेल मौजूद है उस हिसाब से इसकी शेप भी मुख्तलिफ होती है। जैसे कि ये ग्रेनुलर शेप होता है, वेजिकल होता है, रॉड शेप होता है और स्ट्रिंग शेप होता है। अगर आप इसकी मेम्ब्रेन देखेंगे तो इनर मेम्ब्रेन क्या है, इरेगुलर कंपार्टमेंट बनाती है और इनर मेम्ब्रेन को हम कहते हैं क्रिस्टाई या क्रिस्टी, जो भी आप कहते हैं, ठीक है। जो इनर मेम्ब्रेन के अंदर अगर हम जाएंगे तो यहाँ पे आपको फ्लूइड नज़र आएगा। इस फ्लूइड को हम कहते हैं मैट्रिक्स, जो कि ऑर्गेनिक मैट्रिक्स होता है। और इसके अंदर, इस मैट्रिक्स के अंदर होते हैं क्या, एंजाइम होते हैं और को एंजाइम होते हैं। इसमें एंजाइम और को एंजाइम मौजूद होते हैं। ये क्या करते हैं कि इसके अंदर कार्बोहाइड्रेट जैसे कि स्टार्च और फैटी एसिड जैसे कि लिपिड्स और अमाइनो एसिड जैसे कि प्रोटीन, उनको ये मेटाबॉलाइज करता है। जब जब इनको ऑक्सीडाइज करता है, मेटाबॉलाइज करता है, तो मेटाबॉलाइजेशन के प्रोसेस में इनमें से क्या निकलती है, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर। और इसमें से रिलीज़ क्या होती है, इसमें एनर्जी रिलीज़ होती है। एनर्जी रिलीज़ होती है एटीपी के फॉर्म में। अब एनर्जी यहाँ पे Mitochobria में स्टोर्ड होती है और जब ज़रूरत होती है एनर्जी की तो एनर्जी यूटिलाइज्ड होती है। अब देखें, तभी इसको जो Mitochobria है इसको कहते हैं Mitochobria is the power house of the cell. Mitochondria को power house of the cell क्यों कहते हैं, क्योंकि एनर्जी रिलीज होती है इसमें और एनर्जी स्टोर्ड होती है। और एनर्जी आपको पता है कि एनर्जी किस फॉर्म में स्टोर्ड होती है, किस फॉर्म में रिलीज होती है, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट की फॉर्म में एनर्जी रिलीज होती है। एक और बात कि Mitochobria सेमी ऑटोनोमस इसकी एग्जिस्टेंस है। क्यों कि इसका अपना डीएनए होता है, ये अपनी प्रोटीन खुद बना सकता है। इसमें अगर कोई पार्ट टूट जाए तो ये अपनी पार्ट की रिपेयरिंग खुद कर सकता है, क्योंकि इसके पास अपना डीएनए होता है। दूसरी बात, जो Mitochobria है एक एनिमल से दूसरे एनिमल में ट्रांसफ़र कैसे होता है, कहाँ से होता है, ये होता है फीमेल साइड से, मदर साइड से ये ट्रांसफ़र होता है एक एनिमल से दूसरे एनिमल में। तो इसका फंक्शन ये सेंट्रल एरोबिक रेस्पिरेशन इसका फंक्शन है। आगे हम नेक्स्ट टॉपिक पढ़ते हैं।